हेलो एवरीवन, आप सभी को नमस्कार। कोऑपरेटिव बैंक एग्जाम जो है 17 जुलाई को होने वाला है और जीके में आपके इसमें 40 सवाल आएंगे। ये आपको पशु संपदा का मैं पूरा टॉपिक करवा रहा हूँ, इसमें आपके 2 से 3 सवाल कंफर्म मिलेंगे। और अभी जो नवीन जनगणना हुई है 2019 की, ये हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसमें पशुओं में बहुत कमी हुई है। ये हमारे लिए काफ़ी महत्वपूर्ण होगा। इस बार जो हुई है 20वीं पशु गणना हुई है, ये ध्यान रखना है। 2019-20 में ये गणना की गई है, 2017 की गणना ही है, 2017 की है और हुई है 2019-20 में, ठीक है। ये गणना की है राजस्व मंडल अजमेर प्लस पशुपालन विभाग, दोनों ने मिलकर ये गणना की है। राजस्व मंडल अजमेर, पशुपालन विभाग। हर 5 साल में ये जनगणना होती है। शुरुआत हुई थी इसकी 1 अक्टूबर 2018 से और ख़त्म हुई थी 16 अक्टूबर 2019। 2017वीं पशु गणना थी, यानी कि 20वीं पशु गणना 2017 में होनी थी, परंतु लेट हुआ है। 12 प्रकार के पशुओं की गणना की गई है। जिला कलेक्टर को जिला पशुपालन पशुपालन अधिकारी भी कहा जाता है। उन्नीसवीं पशु गणना जो पहले हुई थी 2012 में, तब थे इसमें 5 करोड़ 77 लाख पशु थे, परंतु 2019 में इसमें 1.66% की कमी। ये कमी हमें ध्यान रखनी है, 1.66% की कमी हुई है। और अब जो है 5 करोड़ 68 लाख पशु है राजस्थान में, केवल 5 करोड़ 68 लाख पशु है, 1.66% की कमी हुई है। गोवंश में वृद्धि हुई है, 4.41% की वृद्धि हुई है। पहले 13.9 मिलियन यानी कि 1 करोड़ 39 लाख थे, अब 1 करोड़ 33 लाख रह गए हैं। तो इस तरह से ध्यान रखना कि गाय में 33 करोड़ देवी देवता निवास करते हैं, तो इसमें 1.33 करोड़, इस तरह से ध्यान रख सकते हैं आप। और 4.41% की जो है इस बार वृद्धि हुई है। भैंस जो थी पहले 2012 में 1.3 करोड़ थी, अब 1.37 करोड़, इसमें भी वृद्धि हुई है 5.53% की। भेड़ में है जो ये बहुत अच्छा सवाल बन सकता है, इसमें 12.95% की कमी हुई है। भेड़ों में 12.95% की कमी हुई है, ये बात हमें ध्यान रखनी है। और एक और हमारा राष्ट्रीय पशु जो 2014 में घोषित किया गया था ऊंट, उसमें 34% की कमी हुई है। 34% की, पहले 3.26 लाख थे, अब 2.13 लाख रह गए हैं। काफ़ी इंपॉर्टेंट है। ऊंट में कमी हुई है, बकरी में भी कमी हुई है, भेड़ में कमी हुई है, घोड़ों में कमी हुई है, गधों में बहुत बड़ी कमी हुई है। राजस्थान में गधों में बहुत बड़ी कमी हुई। 2012 में 8,01,000 थे, अब 2,30,000 रह गए हैं, 71% की कमी हुई है। राजस्थान में गधों में 71% की कमी हुई है। अच्छा, अगर ऑर्डर देखा जाए तो राजस्थान में सबसे ज़्यादा पशुओं में प्रथम स्थान है ऊंट, गधे और बकरी। राजस्थान में सबसे ज़्यादा पाए जाते हैं पूरे देश में ऊंट, गधे और बकरी, 3 टॉप 1 में आते हैं। दूसरे नंबर पे हैं भैंसें, तीसरे नंबर पर गाय आती है, चौथे नंबर पर भेड़ आती है और पाँचवें नंबर तीसरे नंबर पर घोड़े, चौथे नंबर पर भेड़, ठीक है, इस तरह से आते हैं। प्रथम केंद्र, प्रमुख केंद्र जो है केंद्रीय भेड़ प्रजनन केंद्र, ये जो है अविकानगर मालपुरा में है। केंद्रीय ऊँट प्रजनन केंद्र जोहड़बीड़ बीकानेर में है। भैंस प्रजनन केंद्र वल्लभ नगर उदयपुर में है। और कुछ टॉपिक पे डिस्कस करेंगे, ऑब्जेक्टिव सवाल जो है आपके लिए महत्वपूर्ण है।
निम्नलिखित में से भेड़ की वह नस्ल जो सर्वाधिक ऊन एवं सर्वाधिक लंबी ऊन देने वाली जो है उस नस्ल का नाम है जैसलमेरी। जैसलमेरी नस्ल है सर्वाधिक ऊन और सर्वाधिक लंबी ऊन देने वाली। भेड़ की वह नस्ल जिसे भारत का मेरिनो इंपॉर्टेंट है, चोकला जो भेड़ की नस्ल है उसको भारत का मेरिनो कहते हैं। निम्न में से भेड़ की नस्ल नहीं है, फोर है मुर्रा, मैकाना, इसको यहाँ पर नहीं है, यानी कि नाली मगरा है, चोकला मारवाड़ी है और पूगल सोनाड़ी है, ये सब भेड़ की नस्लें हैं। मुर्रा और मेखाना भेड़ की नस्ल नहीं है। किस नस्ल की भेड़ शेखावटी क्षेत्र में पाई जाती है जो अच्छी किस्म की ऊन के लिए प्रसिद्ध है, वो है चौकला। चोकला जो भेड़ की नस्ल है वो अच्छी किस्म की है। दो चीज़ें याद रखनी है, भारत की मेरिनो भी इसी को बोलते हैं और अच्छी किस्म की जो ऊन देती है वो चोकला देती है। केंद्रीय भेड़ एवं अनुसंधान जो संस्थान है वो अबिकानगर में है, ऑप्शन नंबर वन। निम्न में से भैंस की नस्ल नहीं है, मालानी है, मुर्रा है और सांचोरी है। और चोकला जो है वो भेड़ की नस्ल है, भैंस की नस्ल नहीं है। राजस्थान में भैंस अनुसंधान एवं प्रजनन केंद्र जो है वल्लभ नगर में स्थापित है। भैंस की नस्ल जो नहीं है, कांकरेज नहीं है, ये गाय की नस्ल है। मेहसाणा, सूरती, जाफराबादी, ये सब भैंस की नस्लें हैं। कांकरेज जो है गाय की नस्लें, कांकरेज, राठी, नागौरी, ये सब थार पारकर, ये सब गाय की नस्ल में आती हैं। सिंधी व साई वाला की मिश्रित नस्ल जिसे राजस्थान की कामधेनु कहा जाता है वो है राठी। राठी गाय की नस्ल है जिसे राजस्थान की कामधेनु कहा जाता है। नागौरी, कांकरेज, थार पारकर, राठी, ये सब गाय की नस्लें हैं। निम्नलिखित में से सीमावर्ती क्षेत्र में पाई जाने वाली नस्ल है थार पारकर। थार पारकर जो है ये सीमावर्ती क्षेत्र यानी कि जैसलमेर, बाड़मेर, इन इलाकों में ये पाई जाती है। बाड़मेर का मालानी क्षेत्र किस गोवंश का उत्पाद है, वो है थार पारकर। दुग्ध उत्पादन हेतु गाय की प्रसिद्ध नस्ल है थार पारकर और राठी। थार पारकर गाय जो है नागौर में पाई जाती है। थार पारकर गाय कहाँ पाई जाती है? इसमें नागौर, हाँ नागौर में पाई जाती है। निम्न में से किस नस्ल के भेल कृषि कार्य के लिए सर्वोत्तम है, वो है नागौरी। गोवंश की वह नस्ल जो रेंडा व अजमेरी के नाम से जानी जाती है, रेंडा व अजमेरी, गिर को जो है रेंडा और अजमेरी गोवंश की नस्ल है। गायों की नस्लें जिसे डेयरी नस्ल की श्रेणी में उत्तम माना जाता है, गायों की नस्लें थार पारकर, राठी, कांकरेज और गिर उपयुक्त दोनों। थार पारकर की प्रजापत प्रजाति राजस्थान में कहाँ पाई जाती है? बाड़मेर, जैसलमेर, जोधपुर, सभी जिलों में जो है ये पाई जाती है। सभी जिलों में थार पारकर पाई जाती है। इसमें इंपॉर्टेंट है केंद्रीय ऊँट प्रजनन केंद्र जो है जोड़बीड़ बीकानेर। राजस्थान में कौन से पशु के लिए राजस्थान भारत में प्रथम स्थान रखता है, वह है ऊँट। राजस्थान का किस जगह ऊँट का भारतवर्ष में प्रसिद्ध है? नाचना जैसलमेर जो है नाचना प्रजाति के जो है ऊँट काफ़ी प्रसिद्ध हैं।
ऊँटों को पालने वाली जाति जो है वो रेबारी जाति है। राजस्थान के पशुधन के जिस पशु का प्रतिशत सर्वाधिक है वह है बकरियाँ। जखराना जो है, बकरियाँ जो है अलवर में पाई जाती है। जखराना बकरियाँ अलवर में पाई जाती है। ये काफ़ी महत्वपूर्ण सवाल है। राजस्थान के कुल उत्पादन का सर्वाधिक राजस्थान में होता है ऊन। ऊन सर्वाधिक राजस्थान में होता है। राजस्थान सरकार ने राजस्थान के क्षेत्र में दस जिलों में गोपाल योजना, दक्षिणी पूर्वी राजस्थान में ये योजना लागू की गई है। निम्न में से बकरी की नस्ल नहीं है, मुर्रा भैंस की नस्ल है, जखराना, परवरी, बरबरी, परबसरी, ये सब बकरी की नस्ल है। जिसमें दूध देने वाली बकरी की नस्ल है, निम्न में दूध देने वाली, ये सभी दूध देने वाली नस्लें हैं। राजस्थान का वह गांव जो जहाँ की बकरियाँ पूरे देश में प्रसिद्ध है वह है वरुण गांव नागौर। घोड़ों की नस्ल नहीं है। कांकरेज ये गाय की नस्ल है, मारवाड़ी, मालानी, काठियावाड़ी, ये सब घोड़ों की नस्ल हैं। तो ये थे हमारे कुछ महत्वपूर्ण सवाल, आप इसको देख सकते हैं। Thank you very much.